नमस्कार, Dr Ravi Godse lokmat के हिंदी ऑडियंस के लिए पेंसिल्वेनिया से। आज एक क्विक अपडेट देंगे फाइजर वैक्सीन के ऊपर। ये फाइजर वैक्सीन है, कल प्रेसिडेंशियल डिबेट में हमारे राष्ट्राध्यक्ष ने इसके बारे में बहुत बात की थी। ये M R N A vaccine है, मैसेंजर आर एन ए। इसकी मिसाल दुनिया में और कहीं नहीं है। ये नॉवेल वायरस है, उसके साथ जूझने के लिए ये वैक्सीन भी नॉवेल है। ऐसी पहली वैक्सीन कहीं बनी नहीं थी। ये एम आर एन ए एक सॉफ्टवेयर है। अगर आपकी बॉडी लैपटॉप या डेस्कटॉप है तो ये एम आर एन ए का सॉफ्टवेयर डाला जाता है और अपने बॉडी के खुद के सेलों से वो प्रोटीन बनवाती है और कोरोना का मुकाबला होता है। फाइजर के साथ कोलैबोरेशन में जर्मन कंपनी है, उनका नाम है बायोनटेक है, और कोई बात नहीं कर रहा है, लेकिन उसके पीछे छिपी एक चाइनीज़ कंपनी भी है, उनका नाम है फोसुन फार्मा। अगर दुनिया में कहीं भी जाओ कुछ ना कुछ तो अभी चाइनीज़ कनेक्शन तो रहता ही है, तो फोसुन फार्मा का भी कनेक्शन है। ये जो फाइजर की स्टडी है वो चरण थ्री में है ऑलरेडी। वो सितंबर से उनके अभी 43,000 पेशेंट वो टेस्ट कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि अब वो बच्चों को भी टेस्ट कर रहे हैं। जरा गौर कीजिए, सोचिए, सब बच्चे तो सबको बड़े अहम होते हैं कि हम लोग बच्चों पे ऑलरेडी उसको परमिशन मिल गया यूज़ करने को, इसका मतलब उनका दावा है और उनको लग रहा है ये काफ़ी हद तक सेफ है। तो बच्चों में भी ट्रायल चलेंगे, उसके भी रिजल्ट आएंगे। उसका जो इंटरिम एनालिसिस बोलते हैं, you know, देखो अगर पंद्रह हज़ार लोगों को वैक्सीन दी है और पंद्रह हज़ार लोगों को प्लेसिबो है, तो ये देखना पड़ेगा ना कि इन, इन लोगों को कोविड नहीं हुआ और इन लोगों को हुआ, तो उसका जो इंटरिम एनालिसिस कर सकते हैं। सेफ्टी डेटा तो उनके हाथ में ऑलरेडी है। वो मेरे ख्याल से उसका इंटरिम एनालिसिस जो कहते हैं वो कर सकते थे, आज या कल कर सकते थे, और उसको इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन आज या कल मिल सकता था। लेकिन दुर्भाग्यता से हमारे इलेक्शन है नवंबर तीन को, उसके पहले वो आने नहीं देंगे। वो नवंबर चार के बाद फाइजर शायद कहेगा कि ये डोज, आ, इसका इंटरिम एनालिसिस डिक्लेयर करेंगे और उसको इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन भी मिल जाएगा। दो महीने की जो वेट है वो पूरे जनरल ऑथराइजेशन के लिए, इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन के लिए उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। और देखो, राजनीतिक लोग हैं, कौन से भी पार्टी के हो, राजनीतिक लोग तो कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन फाइजर जैसी कंपनी वो पब्लिकली ट्रेडेड कंपनी है, वो जेल जाएंगे अगर उन्होंने अपने शेयर होल्डर्स को धोखा दिया तो। वो ऑलरेडी पैसे की बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि कौन से डोज कहाँ बेचने हैं, उनका प्रोजेक्शन आगे आपने देख लिया तो उसके जो हिंदी में कहते हैं ना कि ये आरज़ू भी बड़ी चीज़ है मगर हमदम विसाले यार फ़कत आरज़ू की बात नहीं, तो उसके लिए थोड़ा काम भी करना पड़ता है ना। ये दो डोज में देगी फाइजर की वैक्सीन, उसके 60 करोड़ डोसेस America ऑलरेडी खरीद चुका है। हमारा पॉपुलेशन सिर्फ 34 करोड़ है, 60 करोड़ डोज America खरीद चुका है, 12 करोड़ डोसेस जापान ने लिए हैं, 20 करोड़ 20 करोड़ डोज यूरोपियन यूनियन ने ऑलरेडी खरीदे हैं। America उनको बाईस हज़ार करोड़ रुपए ऑलरेडी दे चुका है फाइजर को। ये जो बहुत अच्छी वैक्सीन रहेगी, डेफिनेटली रहेगी, सेफ्टी डेटा तो ऑलरेडी है, लेकिन उसमें थोड़ी एक प्रॉब्लम है कि उसका जो स्टोरेज होता है, ये एमआरएनए बहुत अनस्टेबल मटेरियल होता है, तो उसका जो, और ऐसा मिसाल पहले कभी दुनिया में हुआ ही नहीं था, तो उसका स्टोरेज होता है वो माइनस एटी डिग्री सेंटीग्रेड में करना चाहिए, तो वो बहुत डिफ़िकल्ट है कोल्ड चेन मेंटेन करना, काफ़ी जगह पे पहुंचना। तो अभी हमारा हमारा जो वार्प स्पीड है, देखो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन क्या कह रहा था कि जैसे रेमडेसिविर किया वैसे सॉलिडारिटी ट्रायल करेंगे वैक्सीन के। हमारे परम भाग्य है कि हम उसमें फंसे नहीं, हमने खुद का वार्प स्पीड चालू किया। देखो अगर आपके पास 10 प्रतिभाशाली वैज्ञानिक है, अगर आप उनको, उनकी प्रतिभा को मिटाना चाहते हो तो सबसे बड़ी तरकीब है कि उनकी एक समिति बनाई जाए। 10 लोगों की समिति बन गई, हो गया काम। देखो हम America और भारत, हम पूंजीवादी व्यवस्था में रहते हैं, तो ये जो प्राइवेट कंपनी का गमशन होता है, जो सात लोगों के साथ में दौड़ लगाई, कौन आगे आएगा और थोड़े पैसे बनाएगा, उसमें कोई हर्ज नहीं है पैसे बनाने में। इसकी वजह से फाइजर ये बैटल जीत रहा है। वो ये दो डोसेस है, वो ऑलरेडी कह रहे हैं कि America में दो डोसेस का प्राइस सिक्सटी डॉलर्स होगा। वो कह रहे हैं कि इंडिया में और बाकी देशों में वो चौदह डॉलर का डिस्काउंट देंगे। क्यों देंगे पता नहीं, दे रहे तो ले लेंगे। सो फोर्टी सिक्स डॉलर में दो डोज इंडिया में बचेंगे। उनका ऑलरेडी एक दो साल का प्रोजेक्शन हो गया है कि प्रॉफिट कैसा करेंगे, क्या शेयर करेंगे। लेकिन सिर्फ ये देखना है कि कोल्ड स्टोरेज की इंडिया में क्या उसकी तरकीब हो सकती है। America में उसके जो कोल्ड स्टोरेज माइनस एटी सेंटीग्रेड आप गूगल कर सकते हैं, वो मिनेसोटा में बन चुके हैं। वो डीप फ्रीजर्स वो कभी भी डिप्लॉय हो सकते हैं। जब दूसरा महायुद्ध की शुरुआत हुई, America के पास विमान नहीं थे। जब वो ख़त्म हुआ तो आकाश देखना मुश्किल था कि इतने America के हवाई जहाज उड़ रहे थे। तो अमेरिकन आर्मी रेडी है, ये कोल्ड स्टोरेज भी रेडी है, फाइजर के वैक्सीन के डोसेस ऑलरेडी बना चुके हैं। अगर उसको ऑथराइजेशन नहीं मिलता तो वो फेंक देंगे, कोई परवाह नहीं कर रहा है वो पैसे की। वो जिस दिन ऑथराइजेशन हाथ में आ गया, से चार नवंबर को, अमेरिकन आर्मी वो डीप फ्रीजर्स भी रेडी है, डोसेस भी रेडी है, पूरे America में भेज देंगे और खटाखट उसको वैक्सीन देना चालू करेंगे।
इंडिया में एक ऐसा आ सकता है, उसमें एक अच्छी बात ऐसे है कि न्यूयॉर्क और कैलिफोर्निया के जो स्टेट है, पता नहीं राजनीतिक कारण से कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अगर फेडरल गवर्नमेंट ने ऑथराइजेशन भी दे दिया फिर भी वो वैक्सीन नहीं लेंगे आ, और वो अपना खुद का स्टेट का जांच करेंगे, उसमें दो तीन महीने जाएंगे। तो उनके लिए जो डोसेस है, अगर वो दो तीन चार करोड़ जो भी कोई डोसेस है, वो कुछ तरह करके इंडिया में ला सकते हैं। लेकिन उसके ऊपर जो काम करना चाहिए, जो कोल्ड स्टोरेज है, वो डिस्ट्रीब्यूशन है, वो सब अभी करना चाहिए, पिछले महीने करना चाहिए था। भारत सरकार ने भी बहुत अच्छा काम किया है, हमारे पास संसाधन बहुत कम है, काम बहुत अच्छा किया है और बेहतर कर सकते हैं। और ये तो है ना कि अगर आदमी कोई बैठा रहे, हाथ पे हाथ धरे, तो क्या होगा? वो कहते हैं ना, अलसस्य कुतो विद्या अविद्यस्य कुतो धनम अधनस्य कुतो मित्रम अमित्रस्य कुतो सुखः। तो कुछ अगर सुख चाहिए तो छोड़ के कुछ काम करना चाहिए ना। lokmat के हिंदी ऑडियंस के लिए dr Ravi Godse जरूर Subscribe कीजिएगा। धन्यवाद।